हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आज मैं विहान को एक हाथ से दूध पिला रही हूँ। भी विहान पी ले इस साइड मत देख बेटा। इसको भी देखो, फ़ोन में पूरा ध्यान है, फ़ोन में नज़र है विहान की। एक्चुअली मैं आपको बता रही ना कि 45 मिनट ना रोज़ विहान दूध पीने में लगा देता है और मैं खाली बैठी सोचती रहती हूँ, मैं ऐसे टाइम में क्या काम करूँ कि मतलब ना विहान दूध पी, ध्यान मेरे को दिखाई दे रहा है तेरा ध्यान दूध पे नहीं है, जल्दी पी। दूध नहीं पिएगा तो देख लियो, पी ले पी ले। पी ले बेटा, पी ले मेरा बच्चा, दूध पी ले, खींच ले। देखो ये मुश्किल होती है बच्चे के साथ ना। अगर मैं, मेरा ध्यान मोबाइल फ़ोन में मैं आप लोगों से बात कर रही हूँ और एक हाथ से दूध पकड़ा रही हूँ ना, विहान को पिला रही हूँ तो बच्चे का ध्यान भी देखो, बच्चे को भी पता है कि मम्मी की नज़र नहीं है। बेटा दूध पी लो, ठीक है? दूध पी लोगे तो फिर आपको गिफ्ट दूँगी मैं, ठीक है बेटा? जल्दी जल्दी पी लो। और ये शाम का टाइम था, देखिए आप लोग। और शाम को विहान खेल रहा था बाहर अपनी गाड़ी में गाड़ी में खेल रहा था। उसके बाद विहान को नानू ले गए थे, विहान को कल घुमा के लाए हैं विहान को। तो मैं क्या कर रही थी, देखो यहाँ अपने घर के रूटीन काम निपटाने लग रही थी कल, क्योंकि कल मुझे दिन में तो बिल्कुल टाइम नहीं मिला घर की सफाई करने का। मुझे, मैंने आपको बता रखा है, देखिए जी, जिस टाइम मुझे घर की साफ़ सफाई करने का समय मिलता है मैं उसी वक्त घर के काम करने शुरू कर देती हूँ। मैं आलसी नहीं हूँ, लेकिन देखो कई बहुत जगह ना टाइम ऐसे लग जाता है, आप भी सोच सकते हो, रसोई में भी समय लगता है खाना बनाना। मैं सब पहले ना सुबह उठती घर के खाना वगैरह बनाने में लग जाती हूँ, क्योंकि विहान का टिफ़िन देना होता है, स्कूल का काम होता है, तो उसका फ्री होती हूँ मैं नौ बजे। देखो आप खुद ही देखो ना, नौ बजे से पहले तो, क्योंकि साढ़े आठ बजे मेरा बच्चा जाता है, उसके बाद भी नौ बजे तक मैं रसोई समेटती हूँ, थोड़ा किचन सेट करती हूँ, खाना वाने का पूरा काम कंप्लीट हो जाता है मेरा नौ बजे तक, क्योंकि सुबह सुबह, क्योंकि विहान की वजह से जल्दी हो जाता है मेरा काम। तो फिर उसके बाद नौ बजे जाके ना मैं फिर क्या करती हूँ, वीडियो की एडिटिंग करने बैठ जाती हूँ, उसमें भी मेरा करीबन करीबन एक घंटा तो चला ही जाता है। तो ऐसे इस तरीके से ना मेरा फिर फिर नेक्स्ट वीडियो में फिर मैं कपड़े धोने लग जाती हूँ। मेन तो ये है कि मैं कपड़े धोने लग जाती हूँ फिर दस से बारह के टाइम में कपड़े धोने लग जाऊँगी, या फिर थोड़े थोड़ा और दूसरे काम करूँगी, खा फिर मैं लंच की तैयारी भी करनी शुरू कर देती हूँ। तो मेरा अधिकतर टाइम ना रसोई में ज़्यादा जाता है। और यहाँ पे देखो कमरे, आप भी, मैं, मैं मानती हूँ आप लोगों की बात, आप सही कहते हो, छोटे छोटे कमरे हैं, फटाफट हो जाती है सफाई, हो तो जल्दी जाती है। बेटा दूध पी, खींच दे, हो तो जल्दी जाते हैं, लेकिन ना फिर भी ना टाइम निकालना भी, हाँ देखना परेशान नहीं कर बेटा, आपकी मम्मी हूँ ना, आपसे प्यार करती हूँ ना, है ना, करती हूँ ना प्यार, दूध पी लो बेटा, मेरा बच्चा दूध फिनिश कर देगा ना, फिर जीत जाएगा, ठीक है, जीत के दिखा दे आज मेरा बच्चा, ठीक है। तो मैंने आज यही किया, मैंने कहा ऐसे ना टाइम, पूरा टाइम देखो बच्चे के साथ बैठी रहती हूँ, कुछ तो करूँ उस टाइम में, एटलीस्ट एक किताब ही पढ़ लिया करूँ खोल के, कि एक हाथ में जैसे बच्चे को खाना खिला रही हूँ उस टाइम ना मैं क्या करूँ, मैं यही सोचती थी। तो किताब बुक्स पढ़ सकती हूँ उस टाइम में, या अपना काम थोड़ा बहुत जैसे एडिटिंग का कर लिया, उससे फिर मेरे को ये नहीं लगेगा ना कि मैं खाली बैठी कोई काम नहीं कर रही हूँ। तो यहाँ पे देखो एसी का पानी है ना, स्टील की बाल्टी में यहाँ भर लेती हूँ, और यहाँ से ही इसी में गटर है, यहाँ पे रसोई का गटर है, तो सीवेज है, तो इसी में डाल देती हूँ ना पानी, तो आगे देखो पैसेज अच्छा हो जाता है। तो यहाँ पे देखो विहान ने गाड़ी निकाल ली थी, तो काफ़ी जगह बन गई थी, तो मैंने सोचा चलो यहाँ की पूरी अच्छे से अपना जो ये बरेंडा बरेंडा बोलूँ, क्या बोलूँ इसको, आँगन बोलती हूँ मैं तो इसको, मेरा जो घर का आँगन है, यहाँ पे थोड़ी सफ़ाई कर देती हूँ। विहान की साइकिल खर, अभी उसका ना पेच निकल गया है वो नट, वो ठीक हो जाएगा, फिर विहान ही अपनी साइकिल भी चला लिया करेगा। और ये बड़ी वाली साइकिल मैंने रख रखी है कि विहान जब थोड़ा और बड़ा हो जाएगा ना, आज से चार साल बाद, ये बड़ी वाली साइकिल भी विहान अपने आप चला ही लिया करेगा। क्योंकि मैंने जब ख़रीदी थी ना, जब विहान सिर्फ छः महीने का था, तब ये साइकिल ख़रीदी थी ये आपको जो सामने दिखाई दे रही है। और मैंने सच में ख़रीदी इस पर्पज़ से थी क्योंकि मुझे हाँ तो मुझे ये था कि ना देखो बेटा दूध भी पीते रहो, तो मैंने इसलिए ये वाली साइकिल ख़रीदी थी क्योंकि मेरे पास उस टाइम स्कूटी नहीं थी और ना मेरे को कहीं भी बाहर जाना होता था ना तो ऑटो में जाती थी, और उस टाइम मैं ऑटो में जाना कंफर्टेबल नहीं कर फील करती थी क्योंकि ऑटो वाले तरह तरह के क्वेश्चंस पूछते थे, मतलब अजीब तरीके से, क्योंकि मैं ऑटो में ही बैठे बैठे रोने लग जाया करती थी।
फिर उसका टायर तोड़ दिया।
मेरी क्योंकि हालत इतनी ख़राब थी उस टाइम मेरे हस्बैंड की डेथ के बाद कि मैं ऑटो में ही रोती रो पड़ती थी। फिर ऑटो वाले मेरे से पूछते थे क्यों रो रहे हो, क्यों रो रहे हो, फिर तरह तरह के क्वेश्चंस पूछते थे, तो मुझे अच्छा सा नहीं लगता था। इसीलिए फिर मैंने सोचा मैं एक ना साइकिल ख़रीद लेती हूँ, मुझे कहीं भी जाना होगा ना मैं साइकिल पे चली जाया करूँगी। बट मैं कभी कहीं भी नहीं जा पाई साइकिल पे। वो ये साइकिल ना मैंने सोचा था, ख़रीदी थी बड़े चाव से, लेकिन उसी टाइम मैं यूट्यूब पे आ गई और यूट्यूब पे वीडियोस बनाना मैंने शुरू कर दिया और मैं काम में इतनी व्यस्त हो गई ना अपने यूट्यूब के काम में कि मैंने कभी साइकिल में चला ही नहीं पाई। उसके बाद तो देखो फिर मैं मेहनत करती रही, करती रही मेहनत, और उसके बाद तो मैंने खुद अपने लिए एक बाइक ही ख़रीद ली, T V S XL hundred, जिसे आप लोग मोरबिड भी बोलते हो। और उसकी किस्तें, मेरी आखिरी किस्त है बत्तीस सौ रुपये की, वो इस अगस्त में ख़त्म हो जाएगी। तो उसके बाद मेरी बाइक की किस्तें कंप्लीट हो जाएंगी, आप समझ ही सकते हो। ठीक है जी। अच्छा एक बात और मैं यहाँ पे बोलती हूँ, कल मेरी ना एक वीडियो गई थी जिसमें मैंने कहा था कि विहान ने मेरी आँख में वो मारी थी, क्या कहते हैं, गोली मारी थी, तो मैंने गुस्से में आके उसकी वो जो थी ना खिलौना मैंने तोड़ दिया था। तो कई लोगों ने कमेंट किया कि मतलब इसने वो कमेंट वो मतलब अपनी बहन क्या लाए हुआ खिलौना तोड़ दिया। तो मतलब फिर लाइव में भी दीदी का ने मैसेज किया था ना कि आपने मतलब उसकी उसकी खिलौना क्यों तोड़ा, तो मतलब ऐसा कुछ पूछ रहे थे वो मुझसे, नॉर्मली पूछ रहे थे बाकी। तो फिर मैंने उनको, मैंने फिर मैंने ना पर्सनली बात करके उनको बताया कि देखो वो वाली जो थी ना वो सब्सक्राइबर सर लेकर आए थे, वो वाली, वो जो वो लेकर आए थे वो वाली तो मेरे पास रखा है खिलौना उनका। वो तो जो मतलब अग्रोहा में जब याद होगा अग्रोहा मंदिर गए थे तब सब्सक्राइबर सर और किरण है ना हम लोग गए थे ना साथ जब, तो उस टाइम जो है सब्सक्राइबर सर ने ना जाते जाते विहान को ना ये एक सौ रुपये का पैकेट दिलवा दिया था जिसमें दो दो बंदूक थी, इस तरीके के खिलौने थे, तो वो वाली थी, उसमें से तोड़ी थी मैंने। और मैंने गुस्से में जब तोड़ी ना तो मेरे को उस टाइम नहीं ध्यान था कि बिल्कुल भी कि मतलब ये, ये इस खिलौने का मतलब एकदम से गुस्सा इसलिए चढ़ा उस टाइम मेरे को गुस्से में, क्योंकि मेरे बहुत तेज़ लगी थी, बहुत तेज़। अगर थोड़ा हल्का होता ना, धीरे लगी होती या कुछ हो, मेरी एकदम से भी आँख से दिखना एकदम से थोड़ी देर के लिए बंद हो गया था, इतनी तेज़ सीधा लगी बिल्कुल तीर की तरह मेरी आँख में। और मेरे को डर ये था कि हाँ कहीं बच्चा मेरे फिर फिर दोबारा ना लगा दे, है ना, वो उसको बार बार उसी वही चीज़ करता है, फिर बच्चा जो चीज़ से मना करो वही करता है। तो मैंने दिन में भी उसको मना किया था कि मेरे ना मारी हो, लेकिन उसने फिर भी लगा दिया मेरे निशाना। तो इसीलिए मेरे को था कि दोबारा वही काम करेगा, इसीलिए मैंने तोड़ दी थी। लेकिन हाँ, आप लोगों की बात ठीक थी, मैं उसको उठा के ही कहीं रख देती, बट उस टाइम एकदम से दिमाग मेरा नहीं चला।
फेंक दिया फिर मम्मी ने।
हाँ हाँ, मैंने लेकिन आज विहान को प्रॉमिस किया है कि मैं विहान को उससे भी बढ़िया अच्छा खिलौना दिलवाऊंगी। दिलवाऊंगी ना विहान, ये दूध फिनिश कर देगा तो।
हाँ।
तो मैं विहान को दिलवा दूंगी। और देखो हम दोनों में, बहनों में सच में बहुत प्यार है। हम हमारे बीच में कभी भी भगवान चाहे कि कभी कोई मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो।
आ, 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 मम्मी आप कभी भी नहीं तोड़ना खिलौना।
हाँ, मैं नहीं तोड़ूंगी बेटा, मैं नहीं तोड़ूंगी, सॉरी, मुझे माफ़ कर दो, ठीक है बेटा। मम्मा आपसे प्यार करती है, लेकिन दूध फिनिश करो सारा। तो मैं कह रही थी कि हमारे बीच बिल्कुल बहनों जैसा प्यार है। और अभी कुछ है चीज़ें शायद मैं आने वाली वीडियोस में डिस्क्लोज़ करूँ, ठीक है। अभी मैं नहीं कर रही थी क्योंकि मैं कहा देखो जो अगर कोई काम है वो बनने के बाद ही बताओ तो ज़्यादा बेहतर रहता है। तो जब होगा तब मैं आने वाले टाइम में तभी बताऊँगी, जो भी जैसे भी होगा। तो ऐसी बात होती है। तो यहाँ पे देखो मैं विहान के लिए जूस निकाल रही थी फटाफट मशीन में। अच्छा, और एक बात और मैं यहाँ कहना चाहूँगी कि देखिए कुछ लोगों के मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं कि आप विहान की डाइट यहाँ सोशल मीडिया पे मत दिखाया कीजिए कि वो क्या खाता है क्या नहीं पीता है, क्योंकि इससे नज़र लगती है। तो मैं कुछ मैं नहीं समझ पा रही हूँ मैं ऐसे में क्या करूँ, क्योंकि अगर मैं दिखाती हूँ तो तो चलो आप सही बात कहते हो, देखो नज़र भी लग सकती है बच्चे को कि बच्चा ये खा रहा है वो खा रहा है, लेकिन अगर नहीं दिखाती हूँ तब लोग मुझे बहुत गलत बोलते हैं, क्योंकि उनको ना यहाँ सोशल मीडिया पे सब कुछ दिखाना ज़रूरी होता है। यहाँ पे अगर मैं जब तक नहीं दिखाऊँ तब तक लोगों को विश्वास नहीं होता। मैं अपने मुंह से कितने टाइम से बोल रही थी कि नहीं मैं विहान का ध्यान रखती हूँ, मैं उसको खिलाती पिलाती हूँ, बट अगर मैं वीडियो में नहीं दिखा रही हूँ तो लोगों को लगता है कि मैं कर नहीं रही हूँ। ऑब्वियसली एक बार बताओ, मैं अगर विहान को दूध पिला रही हूँ, कौन सी माँ है देखो जो अपने बच्चे को दूध नहीं पिलाएगी? कम से कम भी करो एक गिलास दूध तो पूरे दिन में हर माँ पिलाती है अपने बच्चे को। लेकिन अगर मैं मैं मेरे साथ ये है कि मैं वीडियो में नहीं दिखाती तो लोगों को लगता है कि कुछ भी खिलाती पिलाती नहीं है बच्चे को, क्योंकि देखो बच्चा मेरा थोड़ा सा है कमज़ोर है, मैं मानती हूँ, बट अब उस चीज़ में देखो कई बच्चे ऐसे होते भी हैं देखो जहाँ पे माँ बाप अपनी तरफ से पूरा कोशिश करते हैं फिर भी बच्चे कमज़ोर होते हैं, थोड़े से हो जाते हैं, जैसे जैसे समय के साथ वो उनका शरीर धीरे धीरे बढ़ भी जाता है। कई बच्चे शुरू से ही देखा होगा आपने थोड़े कमज़ोर होते हैं, बट फिर उसमें ना फिर एज अ मदर देखो सब माँ को बोल देते हैं कि हाँ बच्चा देखियो कितना पतला सा है, कमज़ोर सा है। तो इस चीज़ में देखो मेरे को भी बहुत वो लगता है, मैं भी सोचती हूँ कि विहान अगर थोड़ा सा अपना वज़न बढ़ा लेना, ज़्यादा नहीं तीन चार किलो भी अगर मेरे बच्चे का वज़न बढ़ गया ना, फिर कोई मुझे कुछ नहीं बोलेगा, फिर फिर सब यही कहेंगे कि विहान चलो ठीक है।
तो यहाँ पापा जी आए थे विहान को लेके जाने के लिए तो ये विहान ना रोने लग गया था, बोलते नानू जा रहे हैं, जा रहे हैं। तो मैंने कहा, पापा जी रुक जाओ, पाँच दस मिनट यहीं बैठ जाओ, विहान का जूस ख़त्म होने के बाद चले जाना आप। उसके बाद ये था, रात का टाइम था ना शायद ये हाँ मैं करके आ रही हूँ, मुझे खुद नहीं पता, मैं वीडियो देख रही हूँ तब मुझे थोड़ा अंदाज़ा हो रहा है कि हाँ मैं ये काम कर रही हूँ। तो हाँ मैंने छोले भिगोए थे, क्योंकि कल मंडे को विहान, कल मतलब आज आज मंडे है ना, मंडे को एडिटिंग कर रही हूँ विहान को दूध पिलाते पिलाते सुबह सुबह। तो मैं ये कह रही थी कि ना, मैंने सोचा कि ना छोले चावल बना देती हूँ, क्योंकि मेरे को ना अब राशन भी मेरे पास रखा है ना, जो भी मैंने देखो राशन भी मैं ना जैसे दालें लेकर आई थी, छोले लेके आई थी, जो भी लेकर आई थी, लेकिन हम, मैं ना अपने घर में सब्जियाँ कम लाती हूँ, क्योंकि एक तो सब्जियाँ महंगी हैं, मैंने देख लिया, जैसे बल्कि राजमा, छोले, दालें वगैरह बना लो घर में, वो सस्ती पड़ती हैं, अनाज सस्ता है आज के टाइम में, और ये फल ये फल फ्रूट तो चलो लाना ही होता है खैर, लेकिन सब्जियाँ महंगी हैं इन दिनों, टमाटर ही इतने महंगे हैं, हर चीज़ महंगी है। और पता है क्या बात है कि सब्जियों में ना छिड़काव बहुत होता है केमिकल्स का, आप कोई भी चीज़ शुद्ध नहीं है मिलती है आज के टाइम में, जो भी आप खरीदते हो आपको लगता है कि नहीं बिल्कुल वो होगी, बट ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल कोई चीज़ साफ़ सुथरी नहीं मिलती है। तो केमिकल वाली सब्जियां भी खाओ और इतने पैसे भी दो, उससे बढ़िया दालें खाओ। तो यहाँ पे देखो उसके बाद विहान का स्कूल था, तो विहान का बैग गंदा हो रखा था, तो मैंने सोचा कि फटाफट लगे हाथों विहान का ये देखो बैग भी अच्छे से धो देती हूँ, और साथ में विहान के कपड़े, यूनिफॉर्म तो देखो मेरे को धोनी ही होती है, मैंने मेरे पास विहान की दो यूनिफॉर्म है, एक यूनिफॉर्म गंदी हो जाती है तो दूसरी यूनिफॉर्म पहना देती हूँ। और ये वाली जो मेरी टी शर्ट है आप खुद देख लो, मैं मेरी तीन साल पुरानी है, साढ़े तीन साल, साढ़े तीन साल पुरानी टी शर्ट पहन रखी है आपके सामने मैंने। तो मेरे कपड़े ऐसे चलते हैं, मेरे पाँच पाँच साल कपड़े नहीं मैं फेंकती हूँ, जब तक बिल्कुल घिस ना जाए, फट ना जाए, बिल्कुल ख़राब ना हो जाए ना, तब तक मैं पहनती रहती हूँ कपड़े। जब बाहर, जब घिस जाते हैं कपड़े तो फिर मैं घर में पहनने लग जाती हूँ, बाहर अंदर नहीं पहनती हूँ। बट फिर भी फिर अगर और घिस जाते हैं तो रात रात को पहनने शुरू कर देती हूँ कि चल रात को सोते हुए पहन लेते हैं। अच्छा, अब से मैं ना, मैंने ना दिन की चार वीडियो कर दी है, मैं टाइमिंग देख लूँगी, किसी भी तरीके से एडजस्ट कर लूँगी। अपनी चार वीडियो भी आएंगी, मेरी डेली की शॉर्ट्स भी आएंगी। अब मैं मेहनत करूँगी आज से अपने यूट्यूब चैनल पर, मैंने सोच लिया है, क्योंकि काफ़ी एक महीना पिछले इस महीने तो मैंने बिल्कुल भी कुछ भी मेहनत नहीं करी, मेरी सैलरी भी नहीं बनी है यूट्यूब से कुछ। तो ये आज सुबह का समय आ गया था और मैं फटाफट चावल चढ़ा रही थी, छोले चढ़ा दिए थे, विहान के लिए दूध बना रही हूँ फटाफट लगे हाथों, क्योंकि फटाफट घर का जो सुबह का मॉर्निंग रूटीन काम हो जाता है ना, वो हो जाए तो बढ़िया रहता है, टाइमली सारे काम हो जाते हैं। और देखिए जी आज से मैं भी मेहनत करूँगी। अरे बेटा पी लेना बेटा दूध, जल्दी पीना, अभी तक देख इतना सही पिया है। तो बस अपना आज सुबह से लग गई हूँ अपनी, मेरे देखो कुकर में सीटी भी आने लग गई है, आपको आवाज़ आ रही होगी ना। तो बस ये कुकर बहुत अच्छा है जो मैंने अब ख़रीदा है ना, इसमें इतनी जल्दी सीटी आती है ना, इतनी बढ़िया खाना बनता है। मेरा खाना बनाने का भी इतना मन करता है आजकल, मैं इतनी खुश, मतलब खुश तो क्या रहती हूँ, बट ये है कि बहुत ज़्यादा दुखी भी नहीं रहती हूँ खुद पहले जैसे, लेकिन ठीक रहती हूँ, खुश भी नहीं रहती, दुखी भी नहीं रहती हूँ, बस अपने कामों में लगी रहती हूँ, सुबह से रात तक लगी रहती हूँ और भगवान जी से रोज़ प्रार्थना करती हूँ कि भगवान जी मेरे बच्चे को लंबी उम्र दो, उसको स्वस्थ रखो, हेल्दी रखो, बस मेरा बच्चा ही मेरी असली धन दौलत है। तो यहाँ पे देखो विहान के लिए दूध तैयार कर दिया था सुबह वाला, अब दूध पिलाऊंगी क्योंकि विहान को भेजने की स्कूल की तैयारी भी करनी है मुझे। चलो चलिए जी, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा मेरी वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप नए हो तो, और सब में शेयर कीजिएगा दोस्तों में, फ्रेंड्स में। अपना खूब सारा ध्यान रखिए। Bye bye, take care.